गुड मॉर्णी व्यूवस मैं इदेश 24 फिर्ट लब में आपका इसे स्वागत है गाइस आज है 25 वाद दिन हो चुका है आज का आज आपको मिलेगा बहुती बड़िया डायट आज होगी टोटल कैलरी 1200 से 1300 कैलरी साथ भी यहां पे प्रोटीन मिलेगा 71 परसंट फैट 2 परसंट और जो फाइबर है यहां पे 60 परसंट फाइबर हमको मिलेगा आज के डायट में तो गाइस वीडियो को लास्ट तक जरू देखे मेरी यूटूब चैनल 24 फिट लगको अगर आपने सबस्क्राइब नहीं किया गाइस सब्सक्राइब जरू कर ले बैर आइकन को द सुआत में मौनिंग में हम लेगे अफ्रेस एनरजी ड्रिंक लेने के बाद हम करेंगे काडियो एक्सराइब 45 मिनिट की काडियो एकसराइब करने से हमारा पसीना चूट जाए और पसीना चूटेगा तो ही आपकी जो फैट है वो बन होने लगेगी तो गाइस आप पसीना वहाए 45 मिनिट का काडियो करें उसके बाद हम चलते हैं आगे गाइस मौनिंग ब्रेकफास में मौनिंग ब्रेकफास में नौर्मल हम जो ले रहे वही हमको लेना है लेते हैं हम फार्मुला वट शेक विद प्रोटीन और मिल्क इन तीनों चीजों को सुबह में लेना है आज हम लेने वाले बीट रूट सलाट, बीट हमारे हीमोगोवीन को बहुत ही अच्छा फायदे मन साबित होता है, तो बीट रूट सलाट आप दो बाव लीजिए और पेट भर के चबा चबा के उसको खाईए, अभी हम चलते हैं लंच की, और लंच में आज हम लेने वाले है पनीर, मटर, बटर मसाला, एक बाल लेंगे जो की हेल्थी होने वाला है, और वहां पे हमको पनीर जो है हमारे प्रोटीन को अच्छा देता है, हमारे सरीर को प्रोटीन की जो मातर है, उसको यहां पे अच्छा हमको प्राप्त होता है, तो गाईस उसके साथ हम लेंगे दो और बटर मिल्क ये तीन चीज़ों को सुबह में आपको आपके लच में लेना है उसके बाद हम चलते हैं दोस्तों आगे कैसे बाद चलते हैं आप में इवनिंग स्नैक्स में हम आद लेने वाले अफ्रेस एनरजी ड्रिंक उसके सिवा हम कुछ नहीं लेंगे क्योंकि अफ्रे स्नैक्स में भी अफ्रेस एनरजी ड्रिंक लेना है उसके बाद चलेंगे हम डीनर की और डीनर में आज लेंगे हम प्लेंट कुक राइड्स और साथ में लेंगे कर्ड ये दोनों को मिल तरके आप खा सकते हैं क्योंकि उसमें काब्स भी अच्छी मातरा में आपको मिलेगा पच्छने में हलका रहेगा रात को खाएंगे तो आपका डाइजेस्ट अच्छा हो जाएगा इसलिए आप डीनर में है प्लेंग कुक राइस और साथ में कर्ड ले सकते हैं कैज ये टोटल क्यालरी आपको यहां पे 1200 से 1400 क्यालरी यहां पे टोटल प्राप्त होती है साथ मे जैसे मैंने बताया प्रोटीन, विटामिन्स, मिनरल्स, काप्स, फैट और फाइबर यह चारो चीज़ों यह पांचे चीज़ों आप यहां पे अच्छी तरह मैनेज कर पाएंगे और आपकी जो 19 दिन का डाइट है आज 20 वे दिन का डाइट भी ऐसा ही होने वाला है और गा यह वीडियो देखके आप अपना भी हेल्थ अच्छा कीज़े क्योंकि गाइस हेल्थ अच्छा रखना हमारा पहला कर्म है क्योंकि हम अच्छा फीट रहेंगे तो कुछ भी कारे को आसानी से कर पाएगे साथ में 20 हमें किसी भी प्रकार की दिक्कते नहीं आएगी हमारे कि प्रकार के डीसिस नहीं आएगे और हमें टॉक्टर के पास कम से कम चाना पड़ेगा और लंबे जीवन तक का हमारे जो सफर है बहुत ही खुशनुमा जाएगा तो अपने हेल्थ को अच्छा रखने के लिए आप अच्छे से अच्छा डाइब फॉलो कीजिए और आपके स स्वस्थ रखिए और बहुत सारे से लोग है जिनको ज्यादा फैड है और उन्हें बहुत सारे डीसिस का प्रॉब्लेम्स अभी स्फेज करना पड़ रहा है तो मुझे मैं आपको एक राय दूँगा कि अगर आप फॉर्मूला वन शेक साम के समय जो आप डीनर लेते हैं उ दोनों टाइम अगर आप फर्मूला वन शेक अड़ करते हैं तो काईज यहां पर आपकी जो विटामिन्स की जो कमी है वहां पर फूल्फिल होगी और साथ में आपका जो कैलेरी जो प्रबंधन है वह बहुत ही बढ़िया होगा और आपकी जो वेट लॉस प्रोग्राम में आए फैट लॉस प्रोग्राम में साथ में आपकी जो वाड़ी है बहुत ही अच्छा रियक करेगी और आप ज्यादा से ज्यादा आपको रिजर्ट जो प्राप्त करना है आपके वेट को कम करना है वह जल्दी से जल्दी आप कर पाएंगे और आप एक हैल्दी लाइफ जी करना है चुझे चुझे।